हेलो स्टूरेंट्स आजे टुआ लुकोक पात नौंग साड़ी धर्टी माता का पत्र अभ्यास मालाखी नी आलोसना कोड़ी दियू तुमाल के मौन दी हुने जबा सो सोय नौंग जे टुकाच्य कला फैटिस्वा पूर्ण वायक्या में उट्टर डो सो याथा हम पूर्ण पूर्ण ने किसने किसको लिखा है सिताथाएन फने काक लिखी से गईंवा या पत्र धर्टी माता ने चोटे चोटे प्यारे बच्यों को लिखा है नेक्स्ट पैस्यन 50 माता कि उम्मीदे किस पर धर्टी मारा अहाँ भडोखा का सो कर दोले है दर्टी माता की उम्मीरें चोटे बच्छों पर है दर्टी माल आहां भर्खा खौण कौन हीखुल हुआ कलर प्व физ Willis ग दर्टी माता ने वर्स्ट के लिए हमें क्या दी है ज़ग तो तो लिकी बाद दर्टी माता ने वर्स्ट के लिए हमें कपास दी है धर्टी माता ने मनिश्य को क्या क्या दिये है धर्टी माता ने मनिश्य को बहुत चाड़ी चीजे दी है जैसे खादे के लिए अनाज और फल घर बनाने के लिए लकड़ी वस्ट के लिए कपास आधी दी है धर्टी माए मनुखब बहुत पोष्टू दी चे जैने खाइड डर बाबे अन्नों दी फल दी ख़ाल दी घर बना बोलोई कात दी और बस्तो ट्रोयार कोड़ी बोलोई कपाह दिसे पासवर बस्तो दुस्वा लोग किस तरह धर्टी माता को नुक्षान पहुचा रहे हैं जब मानु मिला के केने दोरे धर्टी माँ छोटी कोड़ी असे तो ट्रोल लखिवा लोग तरह तरह के कारखाने खोलकर गंदा पानी चोर डदियों को दुशित कर रहे हैं मोटर गारियों के धुए से बायू को विशेली बना रहे हैं और पेरों को कातकर जंगलों को दस्ट कर रहे हैं इस तरह लोग धर्टी माता को नुक्षान पहुचा रहे हैं जब धर्टी माता मानु है भी भिन्नो धरोने ख्योती जंगल बूर नौस्ट कुरीबसें उत्टोर पस्तों दुस्वं से रच हो हुई सोल वोगाने से 48 रेहाली चाई रहेगी हावाबी सुठ रहेगा साथ ही सास लेने में हमें पेरों से अक्सिजन भी मुलती रहेगी पेर ही जीवन का स्रूत है आवश्यक मात्रा में बारीस होगी तो फसले अच्छी होगी अगर पेर ही नहीं रहेंगे तो हम धर्टी पर जीवित ही नहीं रह पाएंगे इसलिए हमें पेर लगाने चाहिए दे गसकसली रूले सार्यू फाले ही उजया परिबेख होबो आरू बताह खुझ्छ होबो आमार उखाहलोबर बाबे आमी आवश्यक मात्राट आमी अक्सिजन गेस पाए ठाकी बड़ोखुन भाल होबो आरू बड़ोखुन भाल होले हश्चा भाल होबो आरू पिठी सिरोखी उज होई देखिबो आरू खेकार ने गसकसली रूपा लगे हाथ नम्मर खेखर पसलोदो संतुलें बिगर जाने से हमारे भूभाग पर क्या असर पड़ेगा भाल हाइम मा बिनस्तों हने आमार पिठी बीर की प्रभाप पोड़िबो उट्टर लिखिबा संतुले बिगर जाने से हमारे भूभाग पर बहुत बड़ा असर पड़ेगा भूभाग एक भयानक रेगिस्तान में परिबर्टित हो जाएगा तो भाल खाइम मा बिनस्तों हले पिठी बीत बहुत तांग और प्रभाप पोड़िबो तो पिठी बीखन एक हन भयंकर मोरुभुमित पोड़िन तो होब आत नम्बर काज्य गलाब तुस्वा आवो ध्यान चे देखे तो बालेके देखिछा री अंग अरु अहा शो री अंग अरु अहार मात्राक अनुश्वार अरु विश्वार गब दिकोए शो ए मात्रा कीटा बेबहर कोईंटे किसमान खब्ड़ गठन ह तंढ जरेके किटाग्न, किटाग्य, क्रिष, गंदा, जंगल, आंट, आंग, अटः, पुनाह, प्राटः, च, शो एतिया ए री अनुश्वार अरु विश्वार गब दिकोए शाइटा शाइटा हब्ड़ लिखी बलेकोशे शो एटा री की मात्रा बेब़ः कोईपला आ अनुष्वार बेबबहार कोई प्लाइ लिखिवा पारू अं, अंग्डेजी, अंगूर, अंबर आको बिश्वार बेबबहार कोई प्लाइ आमी लिखिवा पारू कुरमा सा, 27 मुख्याहता निसांदेः सो एना दोर आमी हबड़बुर गठन कोई पारू प्यासे को पानी दो पास नमबर रोहन को बुलाओ और स्वाय नमबर रीमा घर से निकली तरबस और एक घर नमबर काज़ा कला प्यस्वा आओ रेखांकित सब्डों के बिपरिट आर्थक बिलो मार्थक सब्ड बृत्र में से लिखकर खाले जगा भरे यार तुमालों को बिपरिट हब्डों लिखी बलेगो से बिपरिट हब्डों लिखी बलेगो से गोपाल अच्छा लर्का है लेकिन अब्डूल डेश लर्का है यार पासद गोटो कुनाल सुंधर है लेकिन उसका भाई पानि दैस है है तो खाली ठाय के खालब यदी आते हैं मतंगके mean और नला के गला।